नमस्कार और भाई साहब, क्या कमबैक था, मतलब क्या ही कमबैक था। इस कमबैक की आशंका Kerala Blasters के लिए किसी ने नहीं सोची होगी, बिकॉज FC Goa किस टाइप का गेम प्ले करी। लेकिन एक चीज है कि FC Goa का थोड़ा सा बुरा टाइम चालू हो चुका है। मतलब भाई अभी बहुत एक बहुत ही गंदे मोमेंटम में जा चुकी टीम। वो जो एक विनिंग मोमेंटम चल रहा था, मतलब इतना खतरनाक चल रहा था कि ऐसा लग रहा था कि क्या isl में इस साल हारेंगे ही नहीं। लेकिन अभी Kerala Blasters ने तो बहुत ही गंदा धो दिया है, मैं ये कह सकता हूं। और Kerala Blasters के लिए मैं कह सकता हूं कि ये जो सेकेंड हाफ था उनका वन ऑफ द बेस्ट, कह, मतलब कह लो आप वन ऑफ द बेस्ट। हालांकि इससे पहले भी उन्होंने अच्छे अच्छे कुछ परफॉर्मेंसेस दिए। और अगर आप ऐसा भी कहें कि FC Goa का कहीं डोमिनेशन था फर्स्ट हाफ में, तो मैं बिल्कुल डिनाई करूंगा, बिकॉज डोमिनेशन FC Goa का स्टार्ट में भी नहीं था और एंड में कहीं नहीं था। बस आप ये बोल सकते हैं कि उन्होंने जो चांसेस उनको मिले उन पे कन्वर्ट कर लिए गोल्स, ये उनके लिए बहुत बेहतर हुआ। अगर आप पहले गोल पे भी देखें, रॉलिन बॉर्जेस को जो वहां पे एक वॉली टाइप का मिल गई थी, मैन मार्क नहीं किया सही से Kerala Blasters ने, एकदम फ्री और बहुत ही सही वॉली उन्होंने मार दी। सेकंड गोल की बात करें, जो यासिर को गोल मिला था, नोआ सदोई ने यहाँ कंप्लीटली डिफेंडर को बीट किया और फ्रीली जो गोल मिल गया यासिर को, और एक ऑफसाइड भी जबरदस्ती का दे दिया गया, अदरवाइज नोआ सदोई का तीन, और अगर वो तीन हो जाते देन मैं कह सकता हूं कि बहुत मुश्किल हो जाता और FC Goa पूरा डोमिनेटिंग हो जाती, पूरा हो जाती। लेकिन देखिए फर्स्ट हाफ में केवल FC Goa जो थी अटैकिंग साइड जो है थोड़ा सा बेटर थी अटैकिंग साइड, और Kerala Blasters में क्या कमी दिख रही थी, कंबाइन नहीं हो पा रहे थे। फर्स्ट हाफ में आपने क्लियरली देखा था कि डिमांटोकॉस का या फेडर का दोनों से ही मिडफील्ड लिंक नहीं हो पा रही थी, या विंग्स के थ्रू भी अगर आप कोशिश कर रहे थे वो लिंक नहीं हो पा रहे थे, कनेक्ट नहीं हो पा रहे थे, मतलब कनेक्ट कर ही नहीं पा रहे थे। तो FC Goa ने बहुत अच्छी डिफेंड करी। आप ओडायोना india की बात करें तो काफी अच्छी डिफेंस उन्होंने करी, तो कंप्लीटली कह सकते हैं कि फर्स्ट हाफ में FC Goa काफी मोटिवेटेड थी डिफेंसिव साइड तो, और उन्होंने बिल्कुल लिंक नहीं होने दिया, पूरे मिडफील्ड में भी वर्क किया। जैक्सन कहें, विपिन कहें, आपने देखा कोई अच्छी बॉल डिलीवरी आपको दिखी नहीं होगी, वो पुश कर रहे थे उनको विंग्स की तरफ और विंग्स की तरफ पुश कर रहे थे, but they were not be able to make good crosses या कुछ अच्छा कटिंग करें, थोड़ा सा लूज लग रही थी। और दो गोल होने के बाद तो डिमोटिवेटेड भी लगने लगी थी, कुछ पासेस है ना जबरदस्ती के मिस पासेस, क्रॉसेस के टाइम भी देख सकते संदीप सिंह के साइड से कहीं ना कहीं आ, सुधार की जरूरत लग रही थी फर्स्ट हाफ में, जो सेकंड हाफ में काफी इंप्रूव हुई। तो इसमें मैं टोटली इवान को कहना चाहूंगा बहुत बड़ा रोल है, जो फर्स्ट हाफ के टाइम जो टीम डिस्कशन उनका हुआ होगा, पूरा गेम चेंज, प्लेयर का कॉन्फिडेंस चेंज, प्लेयर का मोटिवेट, मतलब सब कुछ चेंज दिखा सेकंड हाफ में कंप्लीटली। और वहीं पर अगर FC Goa की बात करें तो देखो दो गोल अप थी FC Goa फर्स्ट हाफ में, और इतना जल्दी सत्रह मिनट के अंदर दो गोल अप, और वो ऑफसाइड अगर वाला गोल नहीं दिया होता तो तीन गोल अप। तो चलिए उसका तो हम बात नहीं करते अब रेफरीज के डिसीजन के ऊपर, तो मतलब आप डूब के मर जाएंगे तो भी कुछ नहीं हो सकता।
तो हम जो जेन्युइन चीजें हैं उनके ऊपर ही बात कर लेते हैं। अब देखिए, अगर FC Goa के पास दो गोल की लीड थी तो मनोलो के टैक्टिकल प्लान्स को चेंजेस उनको भी सोचना था कि Kerala Blasters भी तो कुछ प्लान कर सकती सेकंड हाफ के लिए। तो मैं ये कह सकता हूं कि वो एकदम आउट ऑफ सिलेबस चीजें उनको मिली कि उन्होंने एकदम इतना अटैकिंग पुश करना चालू किया Kerala Blasters ने, और पांच मिनट के अंदर जो डायसुके ने अपनी फ्री किक से टीम को वापस लेके आया है वो बहुत अच्छा हुआ कि वो जो अर्ली उनका है ना कि रिटर्न की ओर जो लेके आए डायसुके, वो फ्री किक का गोल होना वो बहुत इंपॉर्टेंट रहा। मतलब एक को, अ, गेम चेंजिंग मूवमेंट वहां से क्रिएट हुआ, क्योंकि आपने देखा उसके बाद टीम जो कॉन्फिडेंस टीम का बढ़ा Kerala Blasters का, FC Goa अटैक ही नहीं बना पाई है, अटैक बना ही नहीं पाई है, आपने देखा, और कंटिन्यूअसली अटैक्स क्रिएट किए हैं FC, FC Goa के ऊपर। सेकंड हाफ के आप देख सकते हैं, अगर आप देखो बॉल पोजीशन वगैरह पे जाएंगे तो इक्वली रहा है, लेकिन अटैक्स आप देखो मतलब इक्वली थे फर्स्ट हाफ में ऑलमोस्ट, लेकिन सेकंड हाफ में आप देखो कि Kerala Blasters के अटैक के नंबर्स कितने ज्यादा बढ़े, because वो एकदम पूरे हावी हो गए थे। और मैं एक और चीज अभी भी कह सकता हूं, देखो फेडर का और डिमांटाकॉस का जो कॉम्बिनेशन अभी उतना अच्छा नहीं बना है, क्योंकि अभी उतना अभी खेले नहीं। तो अगर सोचिए अभी भी, लेकिन देखिए फेडर को भी गोल मिल गया, डिमांटाकॉस को देखो, डिमांटाकॉस एक ऐसे प्लेयर भाई Kerala Blasters में, वो दिल जान जिगर फेफड़ा शरीर हर जगह से Kerala Blasters के लिए मतलब भाई पूरा झोंक देते हैं। आप देखो फर्स्ट हाफ में भी कितना वो ट्राई कर रहे थे, कितना ट्राई कर रहे थे, लेकिन वो उनको मिल नहीं पा रही थी उस तरीके से बॉल्स, उस तरीके से स्पेस नहीं मिल पा रहा था। अदरवाइज वो फर्स्ट हाफ में ही गोल निकाल लेते। और वो दोनों गोल में उनका ही पूरा डेडिकेशन कह सकता हूं। फर्स्ट वो जो गोल हुआ उनका पेनाल्टी जो हुई थी वो उनका इंटेलिजेंस, then second goal वो उनके एफर्ट्स थे जिसकी वजह से गोल मिल पाया। तो डिमांटाकॉस इज मतलब एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी, मतलब जैसे लूना को जिस आप लेवल पे रखते हैं ना, मैं डिमांटाकॉस को भी ऐसे रखता हूं। तभी फेडर की जैसे बात है, तो जैसे पेपरा और डिमांटाकॉस का जो कॉम्बिनेशन बन गया था, डेडली कॉम्बिनेशन, मतलब उसका तो कोई तोड़ ही नहीं था, मतलब क्या ही चल रही थी Kerala Blasters, क्या चल रही थी। तो वैसा फेडर के साथ मैं थोड़ा बहुत सोच रहा हूं कि दो तीन गेम के बाद अगर वो मुझे नजर आए, और क्योंकि अभी है ना वो नजर नहीं आ रहा वो कॉम्बिनेशन, मतलब दोनों की वो अंडरस्टैंडिंग उतनी हुई नहीं है। तो मैं वो चाहता हूं कि वो हो गई ना, तो Kerala Blasters डिमांटाकॉस को चाहिए कि ऐसा सपोर्ट जो भाई उनके साथ बॉल के साथ कंबाइन करके खेल पाए, और वो पेपरा थे। तो अभी मैं चाहता हूं अगर वो हो पाए हमारे फेडर, then तो Kerala Blasters आगे संभाल ली, मतलब संभाल ही लेंगे। और आपने सेकंड हाफ में भी देखा कि जिस टाइप की डिफेंडिंग हुई है Kerala Blasters के साइड से, कमाल ना, मिडफील्ड से चांस बनाने दिए, तो मैं मिडफील्ड की भी तारीफ करूंगा कि आपने चांस नहीं बनाने दिए। तो ये, ये कहां था अभी तक? तो तीन गेम आप लूज कर रहे हैं, कहां, कहां थे भाई? अभी सही चल रहा है। अब मैं ये चाहूंगा कि इस स्ट्रीक को आप जारी रखें, because आपके फैंस जो है ना वो चीजें डिजर्व करते हैं। और देखिए FC Goa के आप थोड़ा सा जाइए, थोड़ा सा नोटिस करिए भाई, दस मिनट में मैच हारे हैं, दस मिनट में।
80 मिनट से 90 मिनट के बीच में तीन गोल कंसीड किए और मैच खत्म कर लिया। तो अब देखो कितना मतलब पूरा आउट ऑफ फोकस चलेगा, पूरा फोकस ही लूज हो गया था, डिफेंस का भी, मिड का भी, और आगे स्ट्राइकर्स तो सेकंड हाफ में कुछ कर ही नहीं पाए, आगे फॉरवर्ड लाइन तो कुछ नहीं कर पाई क्लियरली। हालांकि लास्ट हाफ में उनको कुछ चांसेस मिले भी थे, लेकिन वो एक तो नौ सौ दो वाला जो ब्लॉक हुआ था वो एक बहुत क्लियर कट चांस था, मे भी वहां पे रोक के साइड में बोरिस को खेला जा, मतलब सोचा जा सकता था मे बी, लेकिन फिर भी आ, पूरा आउट ऑफ फोकस थी। तो मनोलो मार्केस को इस चीज के ऊपर वर्क तो करना पड़ेगा कि आपकी टीम दो गोल की लीड के बाद इस हालात पे आई है, मतलब लास्ट के दस मिनट में तीन गोल कंसीड करना। और देखो जो आपके गोलकीपर FC Goa के, भाई देखो मैं उनको कोई बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी गोलकीपर तो नहीं मानता हूं, अभी तक वो बचे थे डिफेंस अच्छी होने की वजह से। यहाँ पे क्लियरली आप देखिए कैसे सिली मिस्टेक्स होती है उनके साइड से, तो मतलब ये क्लियरली मैं बोल रहा हूं कि डिफेंस अच्छी होने के कारण ही उन तक बॉल्स उस तरीके से पहुंच ही नहीं पाती है। तो यहां पे लेकिन कुछ तो एक्सपोज हुआ है, ठीक है, तो इसके ऊपर भी सोचना पड़ेगा, क्लियरली दिखा, ये चीजें दिख रही है। तो अभी देखिए सिंपल सी बात यह है कि FC Goa अपने लूजिंग मोमेंटम में जा रही है, लूजिंग स्ट्रीक्स चल रही है। तो आप देखिए मतलब क्या किस तरीके से मैचेस हार रही है, अपने होम में भी मैच हार रहा है। तो अभी बहुत ज्यादा टीम जो है ना, मैं ये नहीं कहूंगा कॉन्फिडेंस लूज कर गई टीम, लेकिन कहीं ना कहीं मोमेंटम जब लूज होता है तो वो वापस मोमेंटम में आना, जैसे Kerala Blasters ने अपना मोमेंटम भी लेकर आ गए, अब यहां से उनको आगे बेटर वर्क करना है कि वो मैचेस जो है लूज ना करें, एटलीस्ट ड्रॉ पे रोकें एंड विन करें, इस पे सोचें। हालांकि ये कोई हलवा नहीं है, ये बोलना इजी है, करना बड़ा मुश्किल है। बट FC Goa एक ऐसी टीम है जो जानते हैं कि how to make a comeback, वो जानते हैं, दे हैव क्वालिटी प्लेयर्स। अभी ब्रैंडन खेलेंगे, कार्लिटोस ने नहीं खेला, तो है ना चीजें अभी ऐसे कि मान लीजिए मैं ये भी कह सकता हूं कि बोरा हरेरा अगर वो नहीं जाते तो मे बी कहानी कुछ और भी हो सकती थी, बिकॉज बोरा बॉल डिलीवरीज जो दे रहे थे, जो गेम क्रिएट कर रहे थे, बॉल्स जो निकाल रहे थे, तो बोरा का भी जो रोल है बहुत बड़ा रोल हो चुका है, क्योंकि आपने देखा कि मनोलो के अंडर बोरा का रोल हैदराबाद में भी वैसे ही था, तो वो अभी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो बोरा आई होप कि जो इनकी इंजरी है वो कोई सीरियस इंजरी ना हो, बिकॉज वो बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है अभी फिलहाल में, और अब तो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जिस तरीके से मैचेस हार रही है टीम, बहुत अभी बहुत जरूरी है कि आपके प्लेयर्स हमेशा पिच पे रहे, फिट रहे, ये बहुत जरूरी है। और Kerala Blasters के लिए तो मच नीडेड विन थी। अब यहां से एक उनको एक फिर से जो है ना वो आ, क्या बोलते हैं उसको, रोशनी मिली है, वो मिल चुकी है। एंड आई होप कि इसको ये कंटिन्यू करेंगे। अभी इवान जो है और बेटर वर्क करेंगे टीम पे कि जो फर्स्ट हाफ सेकंड हाफ में परफॉर्मेंस जो डिफरेंस दिख रहा है वो ना दिखे, वो फर्स्ट हाफ से आप वो रखे ना, क्योंकि आप कर सकते हैं, आपने दिखा दिया सेकंड हाफ में, मतलब आप दस मिनट में आपने तीन गोल मार के सुपड़ा साफ ही कर दिया, तो यू कैन डू इट. मैं तो कह सकता हूँ Kerala Blasters फर्स्ट, क्योंकि ये देखो स्टार्ट में जो Kerala Blasters खेल रही थी बहुत ही शानदार, इवन आप लूना चले गए, उनके प्लेयर्स की प्लेयर्स इंजर्ड होने के बावजूद तो बहुत अच्छा खेले। तो I know कि उनके पास है क्वालिटी, उनके पास भी है, बट वही है कि अगर इस टाइप का मोमेंटम रहेगा कि फर्स्ट हाफ में कुछ और सेकंड हाफ में कुछ, वो टीम के लिए थोड़ा बेकार है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आप वापसी नहीं कर पाते हो सेकंड हाफ में, तो फर्स्ट हाफ में पूरा है ना हाई प्रेसिंग football उस पर जाए, कॉम्बिनेशन अच्छा रखे। बाकी पॉइंट टेबल पे नजर अगर हम डालेंगे तो इस मैच से ऐसी होप तो लग रही थी कि गोवा शायद यहाँ मैच जीतकर ऊपर निकल जाएगी, लेकिन Kerala Blasters ने होने नहीं दिया। Kerala Blasters उनके ऊपर है 29 पॉइंट्स के साथ, लेकिन एक मैच का एडवांटेज अभी है गोवा के पास, तो ये थोड़ा सा दिक्कत दे सकता है बाद में। तो आप इस मैच के लिए क्या कहना चाहेंगे, आपके क्या थॉट्स हैं, आपको कैसा गेम प्ले नजर आया और कमबैक के बारे में आपका क्या कहना है कि कैसा कमबैक था? मेरे हिसाब से तो एकदम अमेजिंग, मजा आया कमबैक, और गेम देखने में मजा आया, ऐसा नहीं कि बोरिंग टाइप का, मजा आया एकदम चिल, ठीक है। तो आपके थॉट्स जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।